चोले सबसे पहले एक बड़ी ख़बर की बात करते हैं बड़ते कोरोना संक्रमर के बीच दिल्ली सरकार का बड़ा फैसला सामने आया है आंधर प्रदेश तेलंगाना से आने वालों को 14 दिन का कॉरिंटीन दिल्ली में जरूरी कर दिया गया है बिल्कुल 3 दिन पुरानी कोरोना नेगेटिव रेपोर्ट पर 7 दिन का कॉरिंटीन वैक्सीन के दोनों डोस लगवा चुके लोगों को 7 दिन का कॉरिंटीन आंधर और तेलंगाना में नया वेरियंट मिलने के बाद ये बड़ा फैसला लिया गया है बड़ी खबर लगाता है आपको बता रहे दिल्ली जिस तरीके से हाला दिल्ली में यहां पर बने हुए है और जो नया वेरियंट सामने आया है ये नया वेरियंट कहता है कि 2 से 3 दिन में जो पेशन्ट है उसे ही वेरियंट सुर्टिकल बना देता है इसी को देखते हुए ये बड़ा फैसला दिल्ली सरकार ने लिया है और इसी बीच एक और बड़ी ख़बर आपको उता है राजस्तान में 10 मई से 15 दिन के लिए संपूर लॉकडाउन 10 मई सुबह 5 बजे से 24 मई सुबह 5 बजे तक ये लॉकडाउन रहेगा 31 मई तक विवाह समारो आयोजन करने पर रोक यहाँ पर लगा दी गई है विवाह समारो में डीजे, बारात, निकासी, प्रतिभोज की अनुमती यहाँ पर नहीं होगी और विवाह में बैंड बाजा, हलवाई, टेंट की भी अनुमती नहीं रहेगी घर पर दूला दुलन, फेरे ले सकेंगे या फिर कोट मेरिज भी कर सकते हैं और इस दोरान महस 11 वेक्तियों की मौजूद्गी को ही अनुमती दी गई है लगातार ये खयास लगाये जा रहे थे कि राजस्तान सरकार लॉकडाउन लगाएगी और इस बीचेक और बड़ी खबर आपको बता देते हैं उतरफ्रदेश में भी नहीं थम रही कोरोना की रफकार बीते 24 गंटे में 26,622 नए पॉजिटिव केसिस दरज हुए हैं गुरुवार को यूपी में कोरोना से 350 लोगों की मौत भी और अब तक यूपी में 14 लाग से ज्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं बड़ा आकड़ा है हाला कि जन संख्या जादा लेकिन उसके अनुपात में जो मामले हैं वो भी लगातार सामने आ रहे हैं और इसी बीच एक और बड़ी खबर आपको बताएं दिल्ली में कोरोना का कहर दिल्ली में 24 गंते में कोरोना के 19133 लोगों की जान गई है देखिए भयावे यह आंकड़ा है दरात देने वाला और साती साफधन करने वाला यह आंकड़ा आपके टीवी स्कुइन पर एक दिन की बात कर रहे हैं 20,028 मरीज सीख भी हुए है यानि की रिकवर भी हुए है लेकिन लगातार जो मामले हैं वो यहाँ पर बढ़ रहे हैं और चलिए अब महाराश्च्र का रूख करते हैं महाराश्च्र से बड़ी ख़बर सामने आ रहे हैं एक बार फिर से कोरोना विस्पोर्ट महाराश्च्र में देखने को मिला है बीते 24 गंटे यानि की महस एक दिन में 62,194 नए पॉजिटिव केसे सामने आए हैं बिल्कुल और चाहे दिल्ली हो महाराश्च्र ओहर जगह की स्कति बिल्कुल एक नज़र आ रही है महाराश्च्र में फिर हुआ है कोरोना विस्पोर्ट बीते 24 गंटे में कोरोना से 853 लोगों की मौत भी है गुरुवार को 63,842 लोग ठीक भी हुए हैं ये भी अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ट बिल्कुल तो हो पूरे देश की सिती एक जैसी है कोरोना की लगाता रिकॉर्ट तोड मामले सामने आ रहा है और इसी बीच एक बड़ी खबर जार्खंड से आपको बताएं जार्खंड के हजारी बाग में शादी के एक हफ़ते बाद ही दूले की कोरोना से मौत हो गई है शादी से बो दिन पहले हुए बुखार को परिवार वालों ने नज़ांदास कर दिया धीरे-धीरे दूले की तब्यद बिगड़ती गए और कोरोना पर लापरवाही ने दूले की जान ले दी दुखत खबर आपको बता रहे हैं कि किस सरीके से देखिए ये तस्वीरे जब सामने आती है तो वो डरा देने वाली होती है लेकिन साफधान कर देने वाली होती है देखिए कैसे एक परिवार की जो खुशियां थी वो देखते ही देखते मातम में बदल गई जारखंड के हजारी बाग से मामला सामने आया शादी यहाँ पर हुई लेकिन एक हफ़ते के बाद ही दूलहे की कोरुणा से मौत हो गई क्योंकि बहुत नॉर्मल सिम्टम्स यहाँ पर नजर आया और परिवार वालों ने उसे नजर नदास कर दिया लेकिन धीरे धीरे जब दूलहे की तबद बिगरती नजर आई तो अब यह जानकारी सामने आई है कि कोरुणा पर लापरवाही ने दूलहे की जान ले ले विल्कुल इस तरह की खबरे लगातार सामने आई है और एक बार फिर से जारखंड से यह खबर है यह सचीद करने वाली खबर है आपको भी समझना चाहिए इशादे विवाह ने शित तोर पर होते रहेंगे और अलग-अलग राजू की मुक्यमंत्री भी लगातार दरफास करते नजर आ रहे हैं चलिए इसीपी शेक और बड़ी खबर स्विचल लैंड ने भारत मेडिकल राहत सामागरी भेजी है विशेश विवान 600 ऑक्सिजन पॉंसंट्रेटर लेकर पहुचा स्विचल लैंड से 50 वेंटिलेटर भी भारत को मिल रहा है और इसे को लेकर भारत स्विचल लैंड का धनेवाद कहा है यह बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और यह जो तस्वीरे सामनी आई है वो रहत देने वाली है उन तमाम मरीजों के लिए यह तस्वीरे रहत भरी उन तमाम परेजनों के लिए जो कि इस वक्त परेशानी से जूज रहे हैं जो कि इस इस वक्त हेल्पलेस नजर आ रहे हैं यह बड़ी खबर लगातार आपको बता रहे हैं स्विजलो लैंड से 50 वेंटिलेटर भी भारत पहुंच गए हैं भारत ने स्विजलो लैंड का धनेवाद यहां पर कहा है अलग-अलग देश जो इस वक्त भारत का साथ देते हुए नज से देश भी दे रहे हैं अभी अगर धरातल की यहां पर बात की जाए क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी सकती तमाम लगाई गई है क्या तस्वीर वहां से सामने आ रही है क्या कोई कंट्रोल लब यह मामले होते हुए नजर आ रहे हैं देखे फिलाल दस माई तक उत्तर प्रदेश में लॉक्डाउन है और यहां पे दस माई तक जितने बेसेशन सर्विसे से केल वही बहार रहे चकते हैं अब सुभे का समय देखेंगे तो सुभे के समय कई लोग आपको सड़कों पे नजर आएंगे आवाज जाही अभी बरकरार है कई जगों पर पुलिस की बैरीगेटिंग भी नहीं है वहीं दूसी तरफ जब एदेशों से साहता पहुच रही है ये साहता उत्रप्रदेश में कितनी पहुची है इसको लेकि फिलहाल कोई क्लारिची नहीं है क्योंकि CMO जिनका रियाक्शन कल हमारे सायोगी ने खुद ही लिया था उन्होंने बताया था कि ऑक्सीजन की कमी अभी बने हुई है अभी भी नॉइडा के जितने अस्पदाल है वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं है उन्होंने का था हम बेट तो अविलिबल करवा सकते हैं लेकिन ऑक्सीजन हमारे पास नहीं है आप यसे समस सकती है कि चाए स्विडिजल लैंड हो चाए हँग ऑक्सी कॉंसेंट्रेटर आया हो जर्मनी ने हमारी मदद किया अमेरिका ने हमारी मदद किया है इन देशों ने हमें मेडिकल सप्लाइज से लेकि ऑक्सीजन तक दिया है और सरकार पी लगाता है ऑक्सीजन कि बात करें, चाहे केलाश की बात करें, चाहे जिम्स की बात करें, कहीं पर भी ऑक्सीजन का इतना बैक अप नहीं है कि कहा जा सके कि हम मरीज को आइंट टाइम पे बचा लेंगे, क्योंकि हर कोई ऐसी सिचुएशन में फ़र्ज जाता है कि उसके बाद एक या दो घंटे का ह बैक अप बचा होता है, यही बच्छा है कि पोटेबल सिलिंडर्स का सबसे जादा होता है, और यही बात है कि जिले के सीमो, दीपक ओरी खुद ये बात कह रहे हैं कि हम बेट तो दिला देंगे आपको किसी अस्पताल में, लेकिन ऑक्सीजन नहीं है, हम बहुत जादा दे अस्पताल को मिल ही नहीं पारी है, यह सिच्वेशन है धरातल की, यह सिच्वेशन है ग्राउंड की, और लॉक्डाउन का पालन जितनी कड़ाई से होना चाहिए, उतनी कड़ाई से बिलकुल भी नहीं हो रहा है, आप गली महले में चले जाएए, रहाईशी आलाकों में च को बता दे, कोरोना के बढ़ते संक्रमर को देख, रेलवे का बड़ा फैसला, रेलवे ने 23 शहरों से चलने वाली 28 ट्रेने, 9 मई से रद कर दी है, 8 जोडी शताब दी, 2 जोडी जन शताब दी, 2 दुरंतों, 2 राजधानी रद, यह बड़ी खबर आपको बता रहे है, 9 मई स अगले आदेश तक 28 ट्रेने ऐसी है, जो नहीं चलाई जाएंगी, लोगों को इससे परेशानी होगी, लेकिन जो कवायद है, वो इस बाकी है, जो संक्रमर की चेन है, उसे ब्रेक किया जाए, क्योंकि अगर इसी तरीके से ट्रेनों का संचालन होता रहेगा, लोग एक जग महिम चला रहा है, और नकली सेनिटाइजर, नकली सिलेंडर, नकली मास्क बेचने वालों को बेनकाब जी हिंदुस्तान कर रहा है, जिस तरीके से लोग इस मौके पर आपदा में आवसर ढून रहे हैं, ऐसे में जी हिंदुस्तान के कैमरे से कोई बच नहीं सकता, तो राश्टु के नाम हिंदुस्तान की ये मोहे मौत के व्यापार पर, जी हिंदुस्तान का, यानि की हमारा बड़ा प्रहार, और जो लोग इस तरीके की हिमाकत इस वक्त में भी कर रहे हैं, हम उन्हें बेनकाब कर रहे हैं, ये चार तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर जो आपको ये बता रहे हैं कि कैसे इस वक्त कौन सी चीज़े हैं, जिन से साफधान रहना है, बिलकूल और इसी बीच, एक और बड़ी ख़बर आपको बताए, मुंबई के पास घरों में पैक होती मिली, कोविड टेस्ट के ठाने के उलहा सनगर में, बच्चे पैक कर रहे लेकिन ये खौफनाक तस्वीर यहां से सामने आई है कि मुंबई के पास कैसे घरों में ये कोविड टेस्ट केट पैक होती हुई नजर आई है, ठाने के उलहा सनगर में, बच्चे यहां पर किट पैक कर रहे थे, और छोटे छोटे बच्चे थे, एक किट को पूरी तरह प पैक करते हैं, बच्चे लोग सब पैक करते हैं, खाली में रखते हैं या कुछ भी रखते हैं, अभी देखा, वहां जमीन में था, बच्चों के हाथ सब साफ रहते हैं, आपके, सेनेटराइज रहते हैं, मैंने देखा, आभी कई तरह से कई रूप से देखा है, अभी यह बच्चे यहां से बना रहे हैं ने घर में नहीं है यहां यहां हो रहा और सकारी ठीके ठीके पीड़ में लोगों साथ कितना बढ़ी शेरी कॉर्ट तो रहा है कि देखिए कितना साउधानी से बना रहे हैं बच्चे पीपी कोविट टेस्ट किट जिसको गौवर्मेंट इतना महत्तो देती है और इन लोगों के जान के साथ खिलवाड हो रहा है यह मजबूर है और जो लोग इन्हें बनाने के लिए दे रहे हैं कर खान कार खाने वाले सोची कितनी बड़ी गिटे देगा खिना गिटे देगा तो इसी तरह अलगलग राज्यों अलगलग शेहरों की हर तस्विर जिह हिंदुस्तान सबसे पहले आप तक लगातार पहुंचातार आएगा बिल्कुल बहुत चोड़े से ब्रेक के लिए रुख रहे हैं ब्रेक के बाद में खबरों का स अलगलग तो जारी है देगते रही है जिह हिंदुस्तान